हेलो फ्रेंड्स, आज संडे है और आज मैं आपको दिखाऊंगी जो Seedlings मैं लाई थी। लाने के बाद जब मैंने रिपोर्ट किया था तब repotting का वीडियो आपसे शेयर किया था। तो रिपोर्ट करने के बाद मेरा Seedlings का क्या हाल है आज मैं वो दिखाऊंगी आपको। उससे पहले मेरे फ्रंट गार्डन के कुछ प्लांट्स आपको दिखा दूं, क्योंकि मेरे कुछ फ्रेंड्स को मेरे ये सब प्लांट्स को देखना अच्छा लगता है, तो मैं इसीलिए दिखा रही हूँ। और ये एक कैक्टस के वैरायटी है, देखिए कितने सुंदर से ग्रोथ हुए हैं इस प्लांट के, देखिए। और फ्रेंड, आप में से तो कुछ फ्रेंड्स मुझे रिक्वेस्ट कर रहे हो एक एक टॉपिक के ऊपर वीडियो मैं वीडियो बनाने की, तो मैं ज़रूर बनाऊंगी। लेकिन फ्रेंड्स मैं डेली वीडियो अपलोड नहीं कर पाती हूँ क्योंकि मेरे घर में बहुत सारा काम होता है। तो मैं चाहती हूँ कि वीडियो बनाऊँ, लेकिन कभी-कभी होता नहीं है। लेकिन मैं ज़रूर वीडियो बनाऊँगी, जो भी मुझे रिक्वेस्ट कर रहे हैं, मुझे याद है, मैं ज़रूर एक एक करके वीडियो बनाऊँगी। और ये देखिए सब प्लांट्स मेरे फ्रेंड्स। और यहाँ पर देखिए जो क्रिसमस ट्री का प्लांट, बहुत दिनों के बाद ये एक लीव्स इसमें देखिए ये आए हैं। ये प्लांट, ये क्रिसमस ट्री का प्लांट जो है ना, ये बहुत ही स्लो ग्रोथ करता है, लेकिन बहुत पसंद है मुझे ये प्लांट। सभी प्लांट मुझे बहुत पसंद है। और यहाँ पर देखिए है कोलियस का प्लांट, मेरे पास सिक्स टाइप्स के हैं कोलियस के प्लांट, और कितने अच्छे से ग्रो हुए हैं देखिए। और अब मैं आपको लेके चलती हूँ टेरेस के ऊपर। और कितने सुंदर है कलर देखिए, हर एक लीव्स के कलर कितने सुंदर है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब आपको लेके चलती हूँ टेरेस के ऊपर। और यहाँ पर देखिए दो बोगनविलिया के प्लांट में कितने सुंदर से फूल खिले हैं। कल मैंने एक वीडियो भी अपलोड किया था बोगनविलिया के प्लांट के ऊपर। और यहाँ पर मेरे नींबू का प्लांट देखिए, कल रात को मैं टेरेस के ऊपर आई तो देखा एक नींबू नीचे गिरा हुआ था, वो ऐसे ही गिर गया था। तो मैं आज दो तीन नींबू इसमें से मैं तोड़ लूँगी। और ये जो प्लांट है फ्रेंड्स, इस प्लांट से मुझे बहुत अच्छे से फ्रूट मिल रहा है। पहले भी जब फ्रूटिंग किया था पहली बार तो मुझे सिक्सटीन नींबू मिला था इस प्लांट में से। और अब देखिए अब भी कितने सारे नींबू हैं। और फिर से देखिए फूल भी आ रहे हैं इसमें, और छोटे-छोटे नींबू भी बन रहे हैं। और वहाँ पर देखिए हमारा पेट बैठा हुआ है। और फ्रेंड्स अब मैं दिखाती हूँ मेरे Seedlings को, देख चलिए यहाँ पर देखिए अब दोपहर का टाइम है, लेकिन देखिए इस तरह बिल्कुल शेड है। तो ये तो अब तक बहुत ही छोटे हैं तो इसीलिए मैं डायरेक्ट धूप पर नहीं ला रही हूँ। मैं थोड़ी दिन बाद, दो चार दिन के बाद फिर मैं डायरेक्ट धूप में रखूँगी। और फ्रेंड्स, मैं जो भी जितने सारे Seedlings को मैं लाई थी, अब तक सभी Seedlings बिल्कुल ठीक है। और यहाँ पर देखिए सेलोसिया के प्लांट, और ये इस बेबी प्लांट में देखिए फ्रेंड्स, ये बर्ड्स है ना, फ्लावरिंग है ना, होना शुरू कर दिया है। तो यहाँ पर इम्पेशंस का प्लांट है, देखिए इस प्लांट में भी बर्ड्स आना शुरू हो गया है। लेकिन मैं बर्ड्स को हटाऊंगी नहीं। मैं जब रिपोर्ट मतलब ये Seedlings को लाती हूँ, फिर कुछ दिन के बाद जब मैं repot करती हूँ, फिर थोड़ी दिन में ही आ, मैं देखती हूँ कि इसमें बर्ड्स बनना शुरू हो जाता है कुछ प्लांट्स में। लेकिन मैं हटाती नहीं हूँ और इससे कुछ प्रॉब्लम भी नहीं होता है, ये बाद में अच्छे से फ्लावरिंग करता है, तो इसीलिए मैं हटाती नहीं हूँ। तो ये देखिए, और देखिए यहाँ पर मेरे बाकी के सब Seedlings सभी अब तक ठीक है, एक भी Seedlings ख़राब नहीं हुआ है। तो देखते हैं लास्ट तक कितने सारे Seedlings मेरे पास ठीक रहता है। तो आज यही दिखाना था फ्रेंड्स। Okay, bye.